तो फाइनली King Of Kotha को रिलीज हुए आज 11 दिन हो रहा है। इस फिल्म को तमिल और तेलुगु के अलावा हिंदी में भी रिलीज करना था, लेकिन गदर 2, ओएमजी 2 और जेलर के कारण King Of Kotha को हिंदी में रिलीज नहीं मिली, ऐसा बताया जा रहा है। इस वजह से फिल्म का कलेक्शन बेहद कम हो गया, जबकि फिल्म के लिए दुलकर सलमान के काम की खूब तारीफ हुई। Film King Of Kotha box office पर फ्लॉप हो गई और रिलीज के लगभग 11 दिनों में ढेर हो गई। तो चलिए आपको बताते हैं फिल्म ने अभी तक कितने का कलेक्शन किया है। उससे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। सैकनिल्क के अनुसार फिल्म King Of Kotha ने कल यानी 10वें दिन 20 लाख रुपए का कलेक्शन किया। वहीं आज लगभग 10 लाख की कलेक्शन करती दिखाई दे रही है। इसी के साथ इस फिल्म ने 11 दिनों में 18.20 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। फिल्म का ये कलेक्शन बहुत कम है क्योंकि ये अभी भी बजट से बेहद दूर है। आपको बता दें कि इस फिल्म का बजट 50 करोड़ के आसपास है, लेकिन इसकी कमाई यहां तक पहुंचेगी या नहीं ये अभी कहना काफी मुश्किल है। हालांकि आपको क्या लगता है, यह मूवी अपना बजट रिकवर कर पाएगी या नहीं? अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। धन्यवाद।